हेलो एव्रीवन वेलकम बेक टो प्रिंसेटीकरशन चैनल फिर्ट्स आज हम लोग यहाप पर सौल करेंगे क्लास 10 अलसे वाल की बुक से गाइस नियर एडिशन से एक्सराइस तू बी का कोशन नमबर 17 और 18 आई होप प्रिवेस वाले सब यह कोशन सौल कर लियोंगे नहीं की है इस वीडियो के एंड में आपको प्लेलिस मिल जाएगी पॉलिनॉमियल्स क्लास 10 दैन उसमें आपको सारे सौलिशन अविलेबल है एक्सराइस 2A, एक्सराइस 2B, एक्सराइस 2C के एंड गाइस अगर आपने फॉल्स चाप्टर अभी तक सौल नहीं किया है तो रियल नमबर क्लास 10 में आप जाकर देख सकते हैं कि सभी एक्सराइस एक्सराइस 1A, एक्सराइस 1B, 1C, 1D, 1E, पांचों के पांचों के सौलिशन आपको अविलेबल है राइट गाइस और अगर आप चनल पर नहीं हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपको सभी जो चाप्टर के सौलिशन से उनकी नॉटिफिकेशन मिलते रहें तो Z बटन पर क्लिक करके चनल सब्सक्राइब कर लीजे एंड बेल आइकन के और प्रेस कर दीजे जिससे ही आपको साहे नॉटिफिकेशन मिलते रहेंगे ओके, सो आईए स्टाइट कर लेते हैं कोशन नॉम्बर 17 find all the zeros of x की पावर 4 plus x cube minus 23x square minus 3x plus 63 if it is given that two of its zeros are 0,3 and minus 0,3 इस्ट जैसे कि मैंने आपको बताया था कि important note ये आपको हमेशा लिख देना है क्योंकि अगर आप point लिख देंगे पहले ही तो धियान लखना exam में examiner समच जाएगा yes आप कोई सीजे मालूम है so if not क्या है if alpha is a zeros of polynomial fx then x minus alpha is a divisal of fx means अगर आपका जो alpha है वो zeros of the polynomial fx का then x minus alpha वो divisal होगा किसका fx का या फिर कह सकते है factor होगा divisal या factor मैंना दोनों ही होगा किसका fx polynomial का now आपको question में fx दिया हुआ है कितना दिया हुआ है fx x की पावर 4 plus x cube minus 23 x square minus 3 x plus 60 so आप देख रहे हैं decreasing order में है power right so सबसे पहले यह दिखान लखना है decreasing order में आपको power के लिखना होगा zeros of the polynomial दिये हैं root 3 and minus root 3 तो alpha की जगहा पर हम क्या लख देंगे root 3 और एक पर minus root 3 that means x minus root 3 and x minus minus root 3 so इसे लिख देंगे x minus root 3 and x plus root 3 are the divisal of fx यानि कि यह जो polynomial है fx इसका यह दोनों क्या है divisor है या फिर क्या सकते है factor है तो हम क्या करते हैं इन दोनों को multiply कर लेते हैं so अगर आप multiply भी करते हैं इसे x को a मालने इसे b मालने तो a minus b a plus b का formula या देना आपको क्या होता है a square minus b square या तो आप directly multiply कर लिजे पहले x की दोनों टर्म में फिर root 3 की दोनों टर्म में तो भी value same आएगी या फिर हमें directly लग रहा है कि हम a minus b a plus b का formula प्लाई कर सकते हैं that means x square minus root 3 का square करेंगे तो 3 आ जाएगा ठीक है यह क्या होगा divisor होगा आप the divisor of fx right that means x square minus root 3 x square minus 3 are the divisor of fx so हम x square minus 3 से इसको divide कर लेते है x की power 4 plus x cube minus 23 x square minus 3 x and plus 60 so question cross check कर लेते है x की power 4 x cube minus 23 x square minus 3 x plus 60 right now solve करें इसको so divide करेंगे x square में किस की multiply करेंगे x की power 4 आ जाए x square की multiply करेंगे so x की power 4 minus 3 x square right so sign change करेंगे cancel now guys यहाँ पे क्या है x cube है यहाँ पे x square है तो यह x cube as it is आएगा right now minus 23 square plus 3 x square तो subtract हो जाएगी value तो क्या जाएगा minus 20 x square now x square में किस की multiply करेंगे x cube है obviously plus x की करेंगे तो x cube minus क्या हो जाएगा 3 x हो जाएगा sign change कर देंगे so cancel now यह x square है यह x है तो minus 20 x square आपका as it is आएगा minus 3 x and यह plus 3 x तो क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा now यहाँ से क्या जाएगा फिर 60 आजएगा यह concept समझ आया यह यहाँ पर minus 3 x है यह plus 3 x है तो solve करेंगे 0 हो जाएगा so हमने उपर से 60 ले लिया now x square में किसकी multiply करें तो minus 20 x हो जाए तो हम करेंगे minus 20 की किसके करेंगे minus 20 की तो ही आएगा minus 20 x square and minus minus plus 23 हो 60 sign change कर देंगे तो cancel cancel remainder क्या आगया 0 आगया अब आपको division algorithm मालूम है क्या मालूम है आपको कि fx किसके equal होता है by division algorithm लिख देंगे by division algorithm fx equals to gx into qx plus rx के equal होता है that means यह जो function होता है यह division into qtion plus remainder के equal होता है यही हम जानते हैं so अगर हम gx की value put करें तो x square minus 3 and qx की आया आपका x square plus x minus 20 and remainder आपका 0 आगया it means आपका जो fx है वो किसके equal आगया gx into qx के equal आगया ठीक है so बहुत सारे students को यहीं पर confusion हो जाता है कि book में आप देख रहे होंगे direct fx equals to gx into qx लिख दिया तो आप सोचते हैं यह कहां से आया so यह यहां से आता है क्योंकि remainder की value 0 हो जाती है so इसलिए हम directly लिख सकते है fx equals to gx into qx right so अब हम क्या करते हैं पहले इसके factor कर लेते हैं so x square plus x minus 20 20 बंजर 20 so 20 के ऐसे factor कीजिए जिसको add or sum करने पर 1 आए 5, 4, 20 होता है ना तो हम वो apply कर सकते हैं x square plus 5 minus 4 into x minus 20 so x square plus 5x minus 4x minus 20 that means x common ले लेंगे x plus 5 आ जाएगा यहां से यहां से minus 4 common लेंगे तो x plus 5 आ जाएगा right now x minus 4 into x plus 5 so हमने इसके factor किये तो यह value आ गई अब यह factor यह equation में रख देते हैं so fx equals to x square minus 3 को हम क्या लिखेंगे x minus root 3 and x plus root 3 यह जो हमारी value यहां से आई थी x square minus 3 इन दोनों के multiple से ही तो आई थी अब हमने वापिस इनको इस ट्रम में रख दिया and इसके factor थे x minus 4 into x plus 5 अब zeros of the polynomial यह आपको दिये वे थे it means यह equation क्या है zeros of the polynomial that means fx किसके एक्वाल है zeros के एक्वाल है zeros of the polynomial that means x की value के लिए यह 0 के एक्वाल होगा so यह term भी आपकी पूरी 0 के एक्वाल होगी that means x minus root 3 x plus root 3 x minus 4 into x plus 5 equals to 0 के एक्वाल होगा right यह भी आपका 0 के एक्वाल होगा so हम individually इनको किसके एक्वाल रखेंगे 0 के एक्वाल रखेंगे so x minus root 3 equals to 0 that means x equals to root 3 यहां से आजाएगा x plus root 3 equals to 0 that means x equals to minus root 3 ठीके यहां से x minus 4 equals to 0 रखेंगे तो x equals to 4 यहां से x plus 5 equals to 0 रखेंगे तो x equals to minus 5 so आप से क्या बूचा है find all the zeros of the polynomial तो यानि कि आप लिखेंगे hence all the zeros are root 3, minus root 3, 4, minus 5 so this is your answer इस तरीके से आप पूर कोशन शॉट आउट कर सकते हैं आप देख सकते हैं कि हमने क्या किया यह statement wise आपको कोशन लिखना ज़रूरी है यह definition लिखेंगे तब भी आप यहां पर लिख देंगे यह आपका क्या है आप इने इस फॉर्म में लेख सकते है so यह आपका डिविजल होंगी that means यह भी आपका डिविजल होगा तो हमने डिवाइड कर दिया फिर बाई डिविजल अलगोरिथ हम आप यह अप्लाइ करके दिखा देंगे now factor कर लिया हमने equation का so हमने यह value हाँ पर put कर दी ठीक है तो हमारी यह आ गया so अगर आपको फेंट समझ आ गया है तो वीडियो लाइक कर दीजे and comment कर दीजे yes मैं मुझे समझ आ गया क्योंकि आपके likes and comments motivate करते हैं कि yes आप easily सब चीज़े समझ पा रहे हैं okay so now next question number 18 solve कर लेते हैं now question number 18 आपको दिया हुआ है obtain all the zeros of x की पावर 4 plus 4 x cube minus 2 x square minus 20 x minus 15 if it is given that 2 of its zeros are root 5 and minus 5 minus root 5 तो आपको 2 zeros of the polynomial दिये है and other calculate कर नहें so same जैसे मैंने आपको बताया था वो important not आपको सभी question में लिखना है important not if alpha is a zeros of polynomial fx then x minus alpha is a divisor of fx right so आपसे क्या गाए अगर alpha आपका zeros of the polynomial है so x minus alpha इसका क्या होगा polynomial का divisor होगा यह फिर कहेंगे factor होगा right so आपको 2 zeros of the polynomial दिये है that means हम alpha की जगे क्या put कर दे एक बार तो हम put कर दे क्या root 5 and एक बार put कर दे x minus minus root 5 so value क्या हो जाएगी आपकी x minus root 5 and x plus root 5 so हम लिखेंगे आप that means x minus root 5 और x plus root 5 are the divisor of given fx ठीक है यानि कि यह क्या है divisor है किसके इस given polynomial के so हम इन दोनों का multiply कर दे multiply करेंगे x को a root 5 को b माने a minus b a plus b किसके equal होता है a square minus b square that means x square minus 5 हो जाएगा so x square minus 5 is a divisor of fx यह भी इसका divisor होगा so हम इसको इससे divide कर देते हैं so आइए divide कर लेते हैं इसको x square minus 5 divide x की power 4 plus 4x cube minus 2x square minus 20x minus 15 right so हम अब इसको divide कर रहे हैं now x square में किसकी multiply करेंगे x की power 4 आ जाए x square की so x की power 4 minus 5x square sine change cancel so यह x cube है that means हम 4x cube as it is लिख लेंगे 2x square है यहां पर plus 5x square है so क्या जाएगा plus 3x square आ जाएगा right now x square में किसकी multiply करेंगे 4x cube आ जाएगा so plus 4x की करेंगे तो यहां पर क्या जाएगा 4x cube and minus 5 for the 20x sign change cancel now यह 3x square है यह 20x है तो add नहीं हो जकता different power की value है so 3x square and यहां से minus 20x लेंगे तो यह plus 20x है 0 हो जाएगी value तो यह दो 0 हो गया now minus 15 आ जाएगा now x square में किसकी multiply करेंगे 3x square हो जाएगा तो हम कर देते हैं plus 3 की that means 3x square and minus plus minus 15 so sign change cancel cancel that means 0 so remainder क्या आ गया है है 0 आ गया so हम लिखेंगे यहां से आप लिख देंगे by division algorithm fx equals to किसके equal होता है divisor gx into quotient qx plus remainder rx के equal होता है so हम value put कर दें divisor क्या है gx यहां पर x square minus 5 है ठीक है and quotient क्या है x square plus 4x plus 3 है and remainder क्या है आपका यहां पर 0 है then यह fx क्या था आपका यह value था right so बहुत सारी books में आपको दिया हो है जैसे कि fx equals to gx into qx so guys वो इससे आया है क्योंकि rx की value आपकी 0 है right now अब हम इसके factor कर लेते हैं now factorize x square plus 4x plus 3 तो 3 x 3 होता है तो इसी को यानि कि 3 plus 1 4 भी होता है तो हम यह यह apply कर देते हैं x square plus 3 plus 1 into x plus 3 so x square plus 3x plus x plus 3 c so यहां से क्या को मन आ जाएगा x so x plus 3 आ जाएगा यहां से क्या को मन आ जाएगा 1 so x plus 3 आ जाएगा that means आपका आ जाएगा x plus 1 into x plus c so factorize करने पर आपकी x plus 1 into x plus 3 value आ गई अब यह value put कर देते हैं यहां पर so fx equals to x square minus 5 को क्या लिखेंगे जैसे हमने जिससे यह आये था x minus root 5 into x plus root 5 इसको हमने क्या लिखा x plus 1 into x plus 3 ठीके और आपको मारूम है कि zeros of the polynomial होता है तो fx के equal होता है 0 के that means यह भी आपकी पूरी term 0 के equal होगी so x minus यहां पर लिख लेते हैं so x minus root 5 x plus root 5 into x plus 1 into x plus 3 equals to 0 के होगा now individually 0 के equal put करते हैं इसको जब हम यहां पर x plus root 5 equals to 0 के equal put करते हैं x plus 1 0 के equal put करते हैं यहां से x plus 3 0 के equal put कर देते हैं so put करने पर यहां से आपकी x equals to क्या आता है root 5 यहां को given भी था यहां से minus root 5 यहां से x equals to minus 1 and यहां से x equals to minus 3 so आपकी जो two polynomials दिये थे and obtain other polynomials वो कितने आ गए minus 1 and minus 3 so आप लिख देंगे so all the zeros are root 5, minus root 5, minus 1, minus 3 right so इस अदिके से आप अपने सारे zeros of the polynomial find out कर सकते हैं किसी भी equation के कोई भी question आपको दे दिया जाए so guys अगर आपको समझ आ गया वीडियो लाइक कर दीजे and comment कर दीजे yes मैं मुझे समझ आ गया so Z बटन पर क्लिक करके subscribe कर लिजे bell icon पर all rest कर लिजे and अपने friends को जादर से यादर share कीजी जिससे उनके लिए भी help विलो okay so आपको इसी तरीके से जितने सॉलिशन से वह भी मिलते रहेंगे CVC board की updates भी आपको मिलते रहेंगे and important questions, main points वह सभी आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे so मिलते हैं next video में bye bye, take care